अग्यार्टन वंपएरेंस वेलकंटु दूर्चोन सब्सक्राइब आज आपको मेह डियर के दो डीन तो मैं आज आपको मैसे वीडियो को अच्क हो देखे झो लेकर हो बच्चों को यह बनालेंगे ठीक है सभी बच्चे math के copy निकालेंगे पहले सबसे पहले हम को यहां पर क्या डालने है डेट डेट क्या है 28-12-2022 ओक्या डेट सभी बच्चे डाल लेते हैं फिर डालेंगे यहां पर किसी डॉट डॉट्व डॉट्साइब डालेंगे एच्चों ठीक हो गया है एच्च डॉट्व डॉट्व डॉट्ट को गया च्प्याज हम इसमें करेंगे एडिशन अंड्सावी बच्चे में इसाथ डालो एडवल डी आई टि आई आई ओ एन एडिशन जा प्लास में ऐसे डालते हो ना बन फिंगर गप छोड़ेंगे ब्रैकेट बनाएंगे ऐसे करेंगे उसमें एडिशन में प्रस का साइन और ब्रैकेट को कर देंगे क्लोस हो गया डेर हैडिंग और ह.w. बसे नेक्स लाइन पर आ जाओं पहले आफको इहां पर लिखना है यू-faw-unit के निच्छे हम आजाएंगे यहां पें लिखेंगे 3 पितना लिखेंगे 3 लाइन से हमें तच करें सिद जिल और यहां पर 5 पर आपके सामने लगा मैं 5 कर ख़ुल को कर देंगे Take that चीक है है हो गे सबने इतना उतार लिया फिर next box पर आएंगे अभी मैं कराऊंगी कैसे करना है फिर one box को छोड़ देंगे फिर यहां पर लिखेंगे you for unit लिख लिया फिर लिखेंगे में r.we dot r.we dot ka means r Clerk आपको लाजORA समझाय है न आप यहां पर लिखेंगे two लिखले है और यहां पर लिखेंगे four और box को कर देंगता प्रस का sign लगाएंगे और box को कि देंगे बन हो गया इसी आप देखो मेरी कॉपी बढ़ी है इसलिए मैं और एडिशन इधर लिए अगर आपके कॉपी छोटी है तो आप नेक्स पेज पर आएंगे ठीक है वन बॉक्स छोड़ दो क्या है यहां पर लेको यह दो टू बॉक्स मैंने छोड़ दया अगर वन सब्सक्राइब करेंगे जैसा क्लास में करते हो समझ में आ रही है कोई भी बच्चा गलत काम नहीं करेगा जैसे यहां पर वन बॉक्स छोड़ दो फिर लिखो यू फॉर यूनिट आर डॉट डबलू डॉट यानि की रफ वर्क हो गया अब इसके नीचे आजाएंगे यहां पर लिखेंगे आप टू और टू के नीचे भी टू लिखेंगे और प्लस का साइन लगाइंगे और बॉक्स को कर देंगे बन अब हमको इसको एडिशन करना है कैसे करना है हमको एडिशन का मीजन दोता है प्लस यानिक जोड़ेना वन और वन को जोडना केतना हो गया टू ओ ठीक है अब अब ये जविशल गा थी तो जो ऊपर यू फॉर लेकिनी जो डिजिट लिखी होते हैं उसको हम भान निकालते हैं यह होगे हमारा 3 को हमने भान निकाला फिर यहां पर हम क्या लगाएंगे प्लस का साइड अगर आपकी कॉपे में इस पेस नहीं है तो आप नेक्स पेस पर काम करा लिजेगा जरूरी नहीं है कि एक ही पीज प 2,5 और equal का sign अगया अब इसको count करेंगे अब count क्यासा करेंगे three के बाद बन को count नहीं करेंगे यह लिखा है three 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 ृ के बाद क्या आता है four five six seven eight कैतना अंसर आया हमारा eight तो 8 equal के बाद इधर लिख देंगे और एधर लिख देंगे आगे समझ में इसी तरीके से फिर नीचे है जहीं नीचे वाले अडिशन में अब नीचे 1-4 यूवर यूनिट के नीचे कौन सा नमबर लिखा है तो क्या निचे किटना नमबर लिखा है 4 तो कितनी लाइन करेंगे हम 4 जैसे नीचे 5 उपर आले सम में 5 लिखा था ना ऐसे यहाँ पर 4 लिखा तो यहाँ पर हम कितने 9 करेंगे 4 कलो लाइन काउंट करके 1, 2, 3, 4 और equal का sign लगाओ चीके अब इसको count कैसे हैं 2 के बाद 3 आएगा ना 1 नहीं आएगा तो ऐसे count करेंगे 2 जो भी नंबर लिखा होता है उसके आगे वाले counting हम सुरू कर देते हैं 2, 3, 4, 5, 6 कितना अंसर आ है हमारा 6 यहाँ पर 6 लिखेंगे और यहाँ पर 6 लिखेंगे हो गया अब इसी तरह से next आजाओ आप कौन सा नंबर लिखा है यहाँ पर 4 और वन तो कौन सा नंबर लिखेंगे वन को यह 4 को बताइए 4 को क्योंकि यूफोर जो पहला नंबर लिखा हो तो उसको भान निकलते हैं और क्या लागाएंगे प्लस का साइन अब 4 के नीचे कितने नंबर लिखें हैं 1 तो कितनी लाइन होगी हैं हमारी only one line कर दो यहाँ पर रिक्वल का साइन लागा अब इसको count करो चलो कैसे count कर दो 4 के बाद क्या आता है 5 तो कितना अंसर आया हमारा 5 यहाँ पर लिख दो 5 और box के अंदर भी कर दो line से touch करके चीकिए अब आजाओ 2 नीचे 2 और 2 लिखें तो पहले किसको निकारेंगे 2 को भार पहले उपर वाले नंबर को हम बाद लिकारें फिर plus का sign अब नीचे कितना लिखा है 2 तो कितनी लाइन करेंगे 1 2 और equal का sign फिर counting करो 2 3 4 कितना अंसर आया हमारा 4 यहां पे भी 4 और यहां पर यहां पर यह हमारा काम complete हो गए addition अगर आपकी copy में space नहीं है तो आप पीछ वाले page पे कर सकते हैं जरूरी नहीं है कि एक ही page पे आपको 4 addition करने हैं ओके बेटा कोई भी problem तो message यह call करके पूछ लिजेगा थांक यू बएबाइ